नमस्कार मित्रों, मेरा नाम है आदित्य, आप देख रहे हैं Advocate Aditya यूट्यूब चैनल। चर्चा जजमेंट्स की प्रोग्राम का ये आप 73 नंबर का पार्ट देख रहे हैं। और देखिए, आज के जिस जजमेंट के बारे में मैं आपको बताने वाला हूं, उससे आप लोगों के द्वारा पूछा जाने वाले एक बहुत महत्वपूर्ण क्वेश्चन का मैं जवाब देने वाला हूं। बहुत सारे पतियों के द्वारा मुझसे ये पूछा जाता है कि सर, मेरी जो पत्नी है, मुझके मेरे ऊपर 125 सीआरपीसी के अंतर्गत भरण पोषण प्राप्त करने के लिए मुकदमा कर दिया है, लेकिन जो मेरी पत्नी है वो कहीं काम करती है, जैसे किसी प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती है या फिर किसी संस्था में काम करती है, लेकिन इसका मेरे पास सबूत नहीं है, तो उस सबूत को मैं कैसे कलेक्ट कर सकता हूं, कैसे मैं ये चीज जुटा सकता हूं कि जो मेरी पत्नी है वो यहां पे काम कर सकती है, तो इस संबंध में मुझे सबूत कहां से प्राप्त होगा, किस प्रोविजन के तहत प्राप्त हो सकता है। तो देखिए, इस संबंध में अगर आप सबूत प्राप्त करना चाहते हैं कि आपकी जो पत्नी है वो किसी संस्था में काम कर रही है, उन्हें कितना सैलरी मिल रहा है, क्या काम करना है, तो ऐसे में देखिए जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे है उसी में इसका प्रोविजन किया गया है कि जो न्यायालय है किसी भी दस्तावेज या वस्तु को मंगाए जाने के लिए समन जारी कर सकता है। तो आप दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे का प्रोविजन कर सकते हैं। तो इसी के ऊपर यानी दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के ऊपर Highcourt का एक बहुत ही ज्यादा महत्वपूर्ण जजमेंट आया है और इस जजमेंट के जरिए आप सारी चीजें समझ जाएंगे। तो इस वीडियो के माध्यम से हम यही चीज समझेंगे कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे में क्या प्रोविजन किया गया है, क्या प्रावधान है, साथ ही साथ जो नया latest judgement आया है दंड प्रक्रिया संहिता के ऊपर, उससे आपको क्या फायदा मिलेगा, Highcourt ने क्या क्या महत्वपूर्ण बातें बोली है जो पतियों के लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो सारी चीजें हम डिटेल में समझेंगे, इजी लैंग्वेज में समझेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अगर आपका सपना है Judiciary एग्जाम को क्रैक करने का, तो ऐसे में अब आप Unacademy के साथ जुड़ सकते हैं। Unacademy एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहां पे आप घर बैठे ही इंडिया के टॉप एजुकेटर्स से अपने Judiciary एग्जाम की तैयारी कर सकते हैं। अभी Unacademy पे Judiciary आइकॉनिक नाउ लाइव चल रहा है, जिसमें आपको live doubt solving, one is to one live membership, mains focus test series, all benefits of plus जैसी सुविधाएं दी जा रही हैं। अभी Unacademy पे फ्री टेस्ट सीरीज भी चल रहा है, जिसमें दो तरह की आपको टेस्ट सीरीज दी जा रही हैं। पहला है एक्सेलरेट 1.0, जिसमें आपको मंडे को आईपीसी, ट्यूसडे को सीआरपीसी, वेडनेसडे को सीपीसी, थर्सडे को एविडेंस एक्ट, फ्राइडे को TPA and contract act, Saturday को कॉन्स्टिट्यूशन एंड जूरिस्प्रूडेंस, संडे को मिक्स बैंक। और जो दूसरा टेस्ट सीरीज है वो challenger series weekly current affairs, जो एवरी सैटरडे एंड संडे को चल रहा है। तो इन फ्री टेस्ट सीरीज को आप ज्वाइन करें और अपनी तैयारी को और भी ज़्यादा स्ट्रांग बनाएं। और Unacademy पे अभी इंडिया के Judiciary के टॉप एजुकेटर्स की बहुत सारी क्लासेस रनिंग चल रही हैं। तो अगर आप घर बैठे इंडिया के टॉप एजुकेटर्स के साथ अपनी तैयारी करना चाहते हैं तो आप Unacademy के साथ जरूर जुड़िए। तो अगर आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेना चाहते हैं तो जो Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन लेने का चार्ज है वो आपको आपके स्क्रीन पे दिखाई दे रहे होंगे और ये चार्जेस जल्दी ही बढ़ने वाले हैं। और यदि आप सब्सक्रिप्शन लेते समय A S R I ten promo code का यूज करते हैं तो आपको टेन परसेंट डिस्काउंट भी मिलेगा।
तो चलिए अब हम समझते हैं कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे क्या है और इसे कब लागू करा सकते हैं। यानी आज के इस वीडियो के माध्यम से हम यही चीज़ समझेंगे कि what is section 91 of CrPC और इसे कोई भी न्यायालय या फिर पुलिस अधिकारी किसी भी दस्तावेज को या किसी वस्तु को मंगाए जाने के लिए समन कब जारी कर सकता है। तो चलिए अब हम समझते हैं सारी चीज़ों को डिटेल से। तो सबसे पहले तो हम ये समझ लेते हैं कि दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे में क्या प्रोविजन किया गया है, उसे हम विस्तृत तरीके से समझ लेते हैं। तो देखिए, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे में प्रोविजन किया गया है दस्तावेज या अन्य चीज पेश किए जाने के लिए समन, यानी कोई दस्तावेज या फिर कोई अन्य वस्तु है उसे पेश किए जाने के लिए न्यायालय या फिर कोई पुलिस अधिकारी जो है वो समन जारी कर सकता है। अब देखिए, दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के उपधारा एक में क्या प्रोविजन किया गया है। जब कोई भी न्यायालय या पुलिस थाने का कोई भार साधक अधिकारी यह समझता है कि किसी ऐसे अन्वेषण, जांच, विचारण या अन्य कार्यवाही के प्रयोजनों के लिए इस संहिता के अधीन ऐसे न्यायालय या अधिकारी के द्वारा या समक्ष हो रही किसी दस्तावेज या अन्य चीज का पेश किया जाना आवश्यक या वांछनीय है, तो जिस व्यक्ति के कब्जे या शक्ति में ऐसी दस्तावेज या चीज होने का विश्वास है उसके नाम से ऐसा न्यायालय एक समन या एक ऐसा अधिकारी एक लिखित आदेश उससे यह उपेक्षा करते हुए जारी कर सकता है कि उस समन या आदेश में उल्लिखित समय और स्थान पे उसे पेश करे अथवा हाजिर हो और उसे पेश करे। यानी कहने का मतलब ये है कि यदि कोई पुलिस अधिकारी या न्यायालय कोई विचारण कर रहा होता है तो और पुलिस अधिकारी कोई जांच कर रहा होता है या फिर ऐसी ही कोई प्रक्रिया चल रही होती है दंड प्रक्रिया संहिता के तहत, तो ऐसे में जो पुलिस अधिकारी है या फिर न्यायालय है, यदि उसे लगता है कि विचारण में, जांच में कोई ऐसी वस्तु या दस्तावेज की आवश्यकता है और वो दस्तावेज किसी ऐसे व्यक्ति के पास है जिसके कब्जे में वो वस्तु है, तो ऐसे में जिस व्यक्ति के पास वो दस्तावेज या वस्तु है जिसकी न्यायालय को या पुलिस अधिकारी को अपने जांच में, विचारण में आवश्यकता पड़ेगी, उसे मंगाए जाने के लिए वो समन या फिर एक आदेश जारी कर सकेगा। तो इसी का पहला प्रोविजन किया गया है। अब इसकी जो उपधारा दो है उसमें हम समझ लेते हैं कि क्या प्रोविजन किया गया है। यदि कोई व्यक्ति जिसे इस धारा के अधीन दस्तावेज या अन्य चीज पेश करने की ही उपेक्षा की गई है, उसे पेश करने के लिए स्वयं हाजिर होने के बजाय उस दस्तावेज या चीज को पेश करवा दे तो यह समझा जाएगा कि उसने अपेक्षा का अनुपालन कर दिया है। यानी अगर मान लीजिए किसी भी व्यक्ति को आदेश किया गया है न्यायालय के द्वारा या पुलिस अधिकारी के द्वारा कि वो किसी वस्तु को न्यायालय में लाके या पुलिस अधिकारी के समक्ष प्रस्तुत करे और ऐसे में वह व्यक्ति खुद नहीं आ पाता, किसी अन्य व्यक्ति से उस वस्तु को भिजवा देता है, उस दस्तावेज को भिजवा देता है, तो ये माना जाएगा कि उसने इस आदेश का पालन कर दिया है। यानी धारा इक्यानवे जो है उसमें जो समन जारी किया जाता है वो व्यक्ति के लिए नहीं किया जाता है, वो किसी वस्तु या दस्तावेज के लिए किया जाता है। अब देखिए इसमें कुछ अपवाद भी दिए गए हैं, हम उसे भी समझ लेते हैं। जो जो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे की उपधारा तीन है उसमें ये प्रावधान किया गया है कि इस धारा की कोई बात, यानी ये जो धारा है उसकी कोई भी बात भारतीय साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ बहत्तर, अठारह सौ बहत्तर का एक की धारा 123 और 124 या बैंकार बही साक्ष्य अधिनियम अठारह सौ इक्यानवे, अठारह सौ इक्यानवे का तेरह पर प्रभाव डालने वाली नहीं समझी जाएगी। यानी जो भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 123 और 124 है और बैंकार बही साक्ष्य अधिनियम पर के ऊपर ये जो भारतीय दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे है उसके ऊपर प्रभाव डाली जा सकती है। और साथ ही साथ इसमें ख का भी प्रोविजन किया गया है। दूसरा जो अपवाद है वो ये है, डाक या तार प्राधिकारी की अभिरक्षा में किसी पत्र, पोस्टकार्ड, तार या अन्य दस्तावेज या किसी पार्सल या चीज़ को लागू करने वाली नहीं समझी जाएगी। यानी कहने का मतलब है, स्पष्ट रूप से आप समझ लीजिए कि यदि कोई डाक है, तार है या फिर पोस्टकार्ड है या फिर कोई ऐसी ही मान लीजिए जो पार्सल है, तो ऐसे में जो पार्सल है, डाक है, तार है, वो किसी पोस्ट मास्टर के पास है, पोस्टमैन के पास है, तो ऐसे में उसे नहीं आदेश किया जा सकता है कि वो लाके कोर्ट में या फिर पुलिस अधिकारी के समक्ष उस चीज़ को पेश करे। तो यही चीज़ का प्रावधान किया गया है दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे में। अब देखिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे है, उस पर एक बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण जजमेंट आया है और ये जो जजमेंट आया है वो 125 सीआरपीसी यानी मेंटेनेंस केस में पतियों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होगा, क्योंकि पति ये कहते हैं कि मेरी जो पत्नी है वो एक प्राइवेट स्कूल में पढ़ाती है या फिर कहीं कोई काम करती है, कहीं रोजगार में है, लेकिन मेरे पास कोई सबूत नहीं है। तो ऐसे में ये जो जजमेंट आया है ऐसे पतियों की ही मदद करेगा और उनकी जो पत्नी है कहीं काम कर रही है, तो ऐसे में न्यायालय में वो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के तहत आवेदन लगा सकते हैं कि न्यायालय जो है वो समन जारी करे और पत्नी जहां काम कर रही है वहां से वो जो काम कर रही है उसे कितनी सैलरी मिल रही है उन दस्तावेजों को मंगाए। तो देखिए दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के ऊपर विशेष पुलिस प्रतिष्ठान बनाम उमेश तिवारी और अन्य के मामले में मध्य प्रदेश हाई कोर्ट ने दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे पर कई महत्वपूर्ण प्रश्नों का जवाब दिया और टिप्पणियां की। तो दंड प्रक्रिया संहिता के ऊपर एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट और latest judgement की आया है।
अब देखिए इसमें जो कुछ महत्वपूर्ण सवालों के जवाब कोर्ट ने दिए हैं वो ये है कि जांच के लंबित रहने के दौरान आरोपी सीआरपीसी की धारा इक्यानवे लागू नहीं करा सकता है। यानी अगर एफआईआर हो गया है और अभी इन्वेस्टिगेशन चल रहा है तो उस समय जो आरोपी है वो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे का प्रयोग नहीं कर सकता है। अब देखिए दूसरे जो प्रश्न का इसमें जवाब दिया गया है, आरोप पत्र दाखिल होने के बाद आरोपी धारा इक्यानवे लागू करा सकता है। यानी जब एफआईआर हो गया है उसके बाद इन्वेस्टिगेशन चल रहा है और उसके बाद इन्वेस्टिगेशन के बाद जब चार्जशीट लग जाता है उसके बाद जो आरोपी है अगर वो चाहता है कि अपने बचाव में कोई दस्तावेज मंगाना, कोई वस्तु मंगाना, तो ऐसे में दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के तहत वो न्यायालय में आवेदन कर सकता है और किसी वस्तु को या दस्तावेज को अपने बचाव में प्रस्तुत किए जाने के लिए न्यायालय से समन जारी करवा सकता है। तो ये जो दोनों बात कही गई है, पहली और दूसरी प्रश्न का जवाब दिया गया है, वो जो जवाब दिया गया है वो आरोपी के लिए दिया गया है, यानी एक्यूज के लिए दिया गया है। जैसे 498 ए के केस में आप एक्यूज होते हैं, यानी जो पति होता है वो एक्यूज होता है, तो ऐसे में जब इन्वेस्टिगेशन हो रहा होता है तो वो इस धारा का प्रयोग नहीं कर सकता है, लेकिन चार्जशीट लग जाने के बाद पति जो है अपने बचाव में कोई दस्तावेज या साक्ष्य इस धारा के तहत मंगा सकता है। अब देखिए जो तीसरे प्रश्न का जवाब दिया गया है वो ये जवाब दिया गया है, अन्य हितधारक अभियोजन या पीड़ित भी धारा इक्यानवे लागू करा सकती हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि मान लीजिए ये तो जो बात कह दी गई है, दो बात ऊपर वाली जो जवाब दिया गया है वो एक्यूज के लिए कहा गया है, यानी जो आरोपी हैं उनके लिए कहा गया है। साथ ही साथ तीसरा न्यायालय ने ये बात कही है कि जो अभियोजन पक्ष है या पीड़ित पक्ष है वो भी धारा इक्यानवे का प्रयोग कर सकते हैं, वो भी किसी दस्तावेज को मंगा सकते हैं, या लेकिन कब मंगा सकते हैं न्यायालय से, जब चार्जशीट लग जाएगा उसके बाद भी यही भी लोग मंगा सकते हैं। अब देखिए इसमें जो चौथी महत्वपूर्ण टिप्पणी की गई है वो ये की गई है, अदालत के पास सीआरपीसी की धारा इक्यानवे को स्वतः लागू करने की शक्ति भी है। यानी अगर कोई न्यायालय है उसमें मुकदमा चल रहा है तो ऐसे में न्यायालय के पास ये पावर है कि जो न्यायालय है इस धारा का प्रयोग कर सकता है, यानी धारा इक्यानवे का प्रयोग करके वो किसी दस्तावेज या वस्तु को स्वतः ही मंगा सकता है बिना किसी के कहे, बिना किसी के एप्लीकेशन पर ही। अब देखिए इसमें पांचवी बात जो इंपॉर्टेंट कही गई है, जब हितधारक धारा इक्यानवे को लागू करते हैं तो यह तय करना अदालत पर निर्भर करता है कि क्या धारा का लागू करना आवश्यक है। यानी देखिए यहाँ पे कहने का मतलब ये है कि जो भी मुकदमे के पक्षकार होती हैं, जैसे मान लीजिए कोई आपराधिक मुकदमा है तो उसमें एक अभियोजन पक्ष होता है और दूसरा जो होता है वो अपराधी पक्ष होता है, तो ऐसे में अभियोजन पक्ष या फिर जो अपराधी पक्ष होता है तो ऐसे में अगर कोई भी पक्ष न्यायालय में दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के तहत कोई प्रार्थना पत्र देता है किसी दस्तावेज को मंगाने के लिए, किसी वस्तु को मंगाने के लिए, तो उस वस्तु को या दस्तावेज को मंगाना है कि नहीं मंगाना है, ये सारी चीज़ें न्यायालय के विवेकानुसार होती है, न्यायालय के विवेक पर निर्भर करता है। यदि न्यायालय चाहे तो उस वस्तु को या दस्तावेज को मंगाए जाने के लिए आदेश कर सकता है या फिर उस प्रार्थना पत्र को निरस्त कर सकता है। अब देखिए न्यायालय में कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां भी की गई हैं, यही टिप्पणियां काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हैं। अब देखिए इसमें पहली टिप्पणी जो की गई है वो ये की गई है, समन के माध्यम से दस्तावेज और अन्य चीज़ पेश करने के लिए धारा इक्यानवे लागू होती है। यानी जैसा मैंने बताया था कि अगर आप किसी वस्तु को या फिर किसी दस्तावेज को न्यायालय के समक्ष पेश कराना चाहते हैं तो ऐसे में आपको इसके लिए न्यायालय में दरखास्त देना पड़ेगा, न्यायालय में एप्लीकेशन देना पड़ेगा और जो न्यायालय होगा वो समन जारी करेगा उस व्यक्ति को कि जिस व्यक्ति के कब्जे में वो वस्तु या दस्तावेज है वो लाके न्यायालय में प्रस्तुत करे। तो किसी भी वस्तु या दस्तावेज को पेश किए जाने के लिए जो न्यायालय होता है वो समन जारी करता है। अब देखिए जो इसमें दूसरी टिप्पणी की गई है वो ये की गई है, सीआरपीसी की अन्य कार्यवाही के तहत भी किसी भी स्तर पर धारा इक्यानवे लागू की जा सकती है। तो देखिए यही जो टिप्पणी की गई है वो काफ़ी ज़्यादा पतियों के पक्ष में है। अब देखिए कहने का मतलब ये है कि यदि सीआरपीसी के तहत कोई अन्य कार्यवाही चल रही है तो उसमें भी धारा इक्यानवे लागू की जा सकती है। यानी जो आपका भरण पोषण का मुकदमा दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 के तहत चलता है वो भी सीआरपीसी के तहत ही चल रहा होता है। तो ऐसे में अगर आप चाहें तो दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 यानी मेंटेनेंस के केस में अगर आपकी जो पत्नी है आपके ऊपर मुकदमा किया है तो ऐसे में आपकी पत्नी अगर कहीं रोजगार में है, काम कर रही है, तो न्यायालय में आप धारा इक्यानवे के तहत वो जहां काम कर रही हैं उसके दस्तावेज मंगाने के लिए प्रार्थना पत्र दे सकते हैं। न्यायालय को लगता है तो न्यायालय उन दस्तावेजों को मंगा सकता है, तो ऐसे में आपका बचाव हो सकता है। तो ये जो टिप्पणी की गई है पति के पक्ष में की गई है, पति के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब देखिए जो इसमें अगली टिप्पणी की गई है वो ये की गई है, धारा इक्यानवे में स्पष्ट रूप से यह उल्लेख नहीं है कि प्रावधानों को कौन लागू करा सकते हैं। यानी इस जो धारा है इक्यानवे उसमें ये चीज़ स्पष्ट रूप से नहीं लिखा है कि इस धारा को लागू कौन करवा सकते हैं। इसीलिए न्यायालय ने इस प्रश्न का जवाब दिया है कि जो अभियोजन पक्ष है वो भी लागू करा सकता है, जो पीड़ित पक्ष है वो भी लागू करा सकता है, या फिर जो न्यायालय है वो स्वतः ही लागू करा सकता है। तो न्यायालय ने यह भी जवाब दे दिया है। कोर्ट ने नोट किया कि इस भाषा का मतलब है कि थाने के प्रभारी अधिकारी और अदालत धारा इक्यानवे लागू करा सकते हैं। यानी कहने का मतलब ये है कि जो थाना का प्रभारी अधिकारी है वो भी धारा इक्यानवे के तहत अपने इन्वेस्टिगेशन के दौरान किसी भी दस्तावेज या वस्तु को अपने पास मंगाए जाने के लिए जिस व्यक्ति के पास वो दस्तावेज या वस्तु है उसे आदेश कर सकता है, या फिर न्यायालय अपने विचारण के दौरान धारा इक्यानवे के तहत जिस व्यक्ति के पास कोई वस्तु या दस्तावेज है जिसे न्यायालय को अपने विचारण में आवश्यकता पड़ रही है उसे मंगाए जाने के लिए समन जारी कर सकता है।
अब देखिए अगली जो इसमें टिप्पणी की गई है, इस धारा को पुलिस या अदालत द्वारा तब लागू किया जा सकता है जब उसे लगता है कि जांच के लिए आह्वान आवश्यक है। यानी यहाँ कहने का मतलब यही है कि स्पष्ट रूप से कह दिया गया है कि यदि न्यायालय को ये जरूरी लगता है या पुलिस को जरूरी लगता है तभी उस चीज़ को या फिर उस दस्तावेज को मंगाया जा सकता है। यानी अभियोजन या फिर पीड़ित पक्ष के ऊपर नहीं निर्भर है कि वो मंगा ही लेंगे, जब न्यायालय को लगेगा या फिर पुलिस अधिकारी को लगेगा कि आवश्यकता है मंगाया जाना चाहिए तभी इस चीज़ को मंगाया जा सकता है, उस दस्तावेज को मंगाया जा सकता है। यानी किसी भी चीज़ को धारा इक्यानवे के तहत मंगाए जाने का जो अधिकार दिया गया है वो न्यायालय के विवेक पे रखा गया है या फिर पुलिस अधिकारी के विवेक पर रखा गया है। तो यही कुछ महत्वपूर्ण टिप्पणियां आई हैं। तो इस टिप्पणी में जो एक टिप्पणी की गई है कि दंड प्रक्रिया संहिता के तहत यदि कोई चल रहा है प्रक्रिया तो ऐसे में धारा इक्यानवे का प्रयोग उसमें किया जा सकता है। तो ऐसे में जो पति हैं इस धारा का प्रयोग दंड प्रक्रिया संहिता की धारा 125 में कर सकते हैं और मेंटेनेंस केस में अपना बचाव कर सकते हैं। तो ये जजमेंट पतियों के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी आया है। अगर आप इस जजमेंट को डाउनलोड करना चाहते हैं, पढ़ना चाहते हैं तो आप लोग यहाँ क्लिक करिएगा। ये जो जजमेंट है पूरा मैंने अपनी वेबसाइट पे दिया है, सारी चीज़ों को लिख दिया है। मैं वेबसाइट का लिंक दे दूंगा, वहाँ से जाके सारी चीज़ों को आप डिटेल में पढ़िएगा, समझिएगा, साथ ही साथ जजमेंट डाउनलोड भी कर लीजिएगा। और यदि आप दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के तहत प्रार्थना पत्र लगा रही है तो इस जजमेंट को अपने प्रार्थना पत्र के साथ लगाइएगा, इससे आपको और भी ज़्यादा लाभ मिलेगा।
तो आशा करता हूं अब आपके सवाल का आपको जवाब मिल गया होगा जो आप मुझसे पूछते हैं कि मेरी जो पत्नी है वो इस जगह पे इस संस्था में काम करती है लेकिन मेरे पास इसका सबूत नहीं है, तो मेरी पत्नी जहां पे काम कर रही है मैं उसका सबूत कैसे कलेक्ट कर सकता हूं, किस प्रकार से उसके जो काम कर रही है उन दस्तावेजों को मंगा सकता हूं और न्यायालय के समक्ष पेश कर सकता हूं, जिससे कि जो पत्नी का मेंटेनेंस केस है उसमें मेरा पक्ष मजबूत हो जाए, मेरी पत्नी का मेंटेनेंस केस है उसे खारिज करा सकूं और भरण पोषण देने से बच सकूं। तो आपके सारे प्रश्नों का अब आपको जवाब मिल चुका होगा, सारे प्रावधानों को आप डिटेल में समझ चुके होंगे, इजी लैंग्वेज में समझ चुके होंगे। तो आशा करता हूं ये वीडियो आपको काफी ज्यादा पसंद आया होगा और आप लोगों के लिए काफी ज्यादा उपयोगी होगा। और साथ ही साथ जब भी आप दंड प्रक्रिया संहिता की धारा इक्यानवे के तहत प्रार्थना पत्र न्यायालय में दे तो जिस जजमेंट के बारे में मैंने बताया उस जजमेंट को डाउनलोड जरूर कर ले, क्योंकि ये जजमेंट आप लोगों के बहुत लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी है, बहुत ज़्यादा काम आने वाला है। तो आशा करता हूँ ये जानकारी आपको काफ़ी ज़्यादा पसंद आई होगी। अगर आप किसी कानूनी समस्या से परेशान हैं और ऐसे में आप मुझसे फ़ोन पे बात करके अपनी कानूनी समस्या का समाधान प्राप्त करना चाहती हैं तो इसके लिए डिस्क्रिप्शन चेक करें, वहां पे बताया गया है कि आप किस प्रकार से मुझसे फ़ोन पे बात कर सकते हैं। मिलते हैं नए वीडियो के साथ अगले दिन, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।